हेलो एवरीवन, ये है basic calculation series की वीडियो नंबर 22, जिसमें हम सीखने वाले हैं profit and loss के बारे में। यहाँ पे हम देखेंगे कि profit and loss कैसे फाइंड आउट करते हो या प्रॉफिट परसेंट या लॉस परसेंट निकालना हो तो आप कैसे निकालोगे। तो प्रॉफिट परसेंट लॉस परसेंट तक पहुँचने के लिए आपको CP और SP के बारे में पता होना चाहिए। CP क्या है और SP क्या है उसके लिए एक एग्जाम्पल देखते हैं। मान लेते हैं कोई एक प्रोड्यूसर है, ठीक है, इस प्रोड्यूसर ने कोई भी सामान बनाया है या परचेज़ किया है हंड्रेड रुपीज़ का, ठीक है, इसने कोई सामान बनाया है हंड्रेड रुपीज़ में और ये प्रोड्यूसर किसी कंज्यूमर को ये सामान बेच रहा है कितने में, वन ट्वेंटी रुपीज़ में बेच रहा है। तो प्रोड्यूस करने का जो प्राइस है इसको कहते हैं कॉस्ट प्राइस और इसी की शॉर्ट फॉर्म है CP, राइट। और जिस प्राइस पे ये बेच रहा है इसको कहते हैं सेलिंग प्राइस, बेचना यानी सेल करना, तो सेलिंग प्राइस, इसी की शॉर्ट फॉर्म है SP, राइट। तो अब प्रोड्यूसर को मान लो कि आप प्रोड्यूसर की जगह पर हो, आपने सौ रुपये की कोई चीज़ बनाई या किसी से खरीदी और आप उसको आगे सेल कर रहे हो एक सौ बीस रुपये में। सौ की चीज़ खरीद कर एक सौ बीस की बेचने पर आपको यहाँ पे क्या हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है। आपको साफ-साफ दिख रहा है आपको यहाँ पे फ़ायदा हो रहा है। तो प्रॉफिट हो रहा है कितने रुपए का, आप कैसे निकालोगे ध्यान से देखना। इतने में खरीदी, एक सौ बीस में बेची, तो इन दोनों का जो डिफरेंस होगा, यानी अगर मैं यहाँ पे बोलूँ प्रॉफिट कैसे निकाला आपने, सेलिंग प्राइस यानी जिसमें बेच रहे हो, जिस प्राइस पे बेचा उसमें से आप जितने में खरीदा उसको माइनस कर दो, यानी वन ट्वेंटी में से हंड्रेड माइनस कर दो, बीस रुपये जो है आपका प्रॉफिट है, ठीक है। तो यहाँ से एक फॉर्मूला तो मुझे समझ आ गया है प्रॉफिट का। प्रॉफिट का मतलब होता है, प्रॉफिट का फॉर्मूला होता है S P minus C P, यानी जितने में बेचा उसमें से कॉस्ट प्राइस हटा दो। अब आते हैं एक और केस में, मान लेते हैं यही प्रोड्यूसर और यही कंज्यूमर है, ठीक है। ये प्रोड्यूसर क्या कर रहा है, इसने हंड्रेड में फिर से कोई चीज़ बनाई और उसको इस बार सेल किया कितने में, एट्टी रुपीज़ में, यानी SP जो है, सेलिंग प्राइस जो है वो एट्टी है। इस केस में क्या हो रहा है ध्यान से देखना, मैंने ज़्यादा में खरीदी थी और उसको कम में सेल कर दिया, कितने कम में, ट्वेंटी रुपीज़ कम में, तो यहाँ मेरा, मेरी जेब से बीस रुपये लग गया, यानी बीस रुपये का नुकसान हो गया। तो इसको मैं बोलूँगी लॉस। कैसे निकाला हमने लॉस, ध्यान से देखो लॉस कैसे निकाला, CP में से यानी जितने में खरीदा था उसमें से सेलिंग प्राइस माइनस कर दिया, तो CP पहले लिखेंगे minus selling price, selling price छोटा है, छोटी वैल्यू बाद में, तो ये आपका एक दूसरा फॉर्मूला है लॉस निकालने का। फॉर्मूले से मत समझना, कॉन्सेप्ट से समझना, आपको खुद ब खुद समझ आ जाएगा किसको किस में से माइनस करना है।
अब ये तो थी प्रॉफिट और लॉस निकालने की बात। अब देखो यहाँ पे प्रॉफिट percentage और लॉस परसेंट कैसे निकालेंगे, तो यहीं से आपको मैं समझा देती हूँ। <clears throat> प्रॉफिट percentage निकालना है, पहले तो ये बोलूँगी कि percentage कैसे निकालते हैं उसकी वीडियो प्लीज़ देख लेना, इससे पहले ही मैंने कराया है percentage, उसके बाद ये देखना तो अच्छे से समझ में आएगा। तो प्रॉफिट यहाँ पे अगर आपको पता चल गया है, प्रॉफिट का परसेंट निकालना है, तो ध्यान से समझना क्या होता है प्रॉफिट परसेंट, कैसे निकालते हैं। अगर समझ में आ जाएगा ना तो फॉर्मूले याद रखने की ज़रूरत पड़ेगी नहीं। तो मान लेते हैं CP जो है हंड्रेड है और सेलिंग प्राइस SP जो है वन ट्वेंटी है, ठीक है। बीस रुपये का यहाँ पे प्रॉफिट हो रहा है, बीस रुपये का प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है। मुझे निकालना है प्रॉफिट percentage, परसेंट अलग होता है, प्रॉफिट अलग होता है। बीस रुपये का प्रॉफिट तो मुझे क्लियरली दिख रहा है, परसेंट कैसे निकालोगे वो ध्यान से देखना। आपको पता है आपने कुछ पैसे खर्च किए और उस पैसे को खर्च करने के बदले आपको प्रॉफिट हुआ है, यानी आपने सौ रुपये खर्च किए तो आपको हंड्रेड रुपीज़ खर्च करने पर बीस रुपये का प्रॉफिट हुआ। सौ रुपये खर्च करने पर बीस का प्रॉफिट, ध्यान से देखना। तो जितने जिस जिस भी वैल्यू से आप कंपैरिजन कर रहे होते हो उसको आप हमेशा नीचे लिखते हो। हर सौ रुपये में मुझे ट्वेंटी का प्रॉफिट हो रहा है, ध्यान से देखना इस बात को। हर सौ रुपये खर्च करने पर मुझे ट्वेंटी का प्रॉफिट हो रहा है, इंटू हंड्रेड कर दो, परसेंट है, हंड्रेड के बिना तो काम चलेगा ही नहीं, तो इस इस फ्रैक्शन को मल्टीप्लाई हंड्रेड कर दो, आपको प्रॉफिट परसेंट मिल जाएगा। हंड्रेड से hundred cancel, twenty percent is your profit. इस बात को ध्यान से देखना, फॉर्मूले में बुक्स में कैसे लिखा होता है। ये जो बेस है हंड्रेड, इसकी जगह होगा CP, क्योंकि ये हमेशा CP ही होगा। प्रॉफिट निकालोगे तो CP के कंपैरिजन में निकालोगे, और ऊपर ये ट्वेंटी क्या है, ये आपका प्रॉफिट है, तो ऊपर लिखा होगा प्रॉफिट इंटू हंड्रेड। ये आपको प्रॉफिट percentage का फॉर्मूला बुक्स में मिल जाएगा, फॉर्मूला रटने की ज़रूरत नहीं है, ध्यान से समझो। मैं एक और एग्जांपल ले लेती हूँ इसके साथ में। मान लेते हैं जो CP और SP है, इस टाइम CP जो है लेट्स से टू फिफ्टी है, ठीक है, और मैंने दो ढाई सौ रुपये की कोई चीज़ खरीदी और उसको मैंने तीन सौ में बेच दिया, फिफ्टी रुपीज़ ज़्यादा में बेच दिया, तो यहाँ से मुझे प्रॉफिट तो समझ आ रहा है कि इन दोनों को माइनस करेंगे, इनका डिफरेंस प्रॉफिट कितना हुआ पचास रुपये, लेकिन प्रॉफिट परसेंट कितना हुआ, कितना परसेंट प्रॉफिट हुआ, तो क्या करोगे, कितने रुपए खर्च किए, ढाई सौ रुपये खर्च किए, ढाई सौ पर फिफ्टी का प्रॉफिट, यानी मान लो ये मैंने एक आर्टिकल बेचा ढाई सौ का, अगर मैं एक और टू फिफ्टी का आर्टिकल बेचूंगी तो मुझे फिर पचास रुपये का प्रॉफिट होगा, एक और बेचूंगी, यानी हर ढाई ढाई सौ रुपये खर्च करने पर मुझे फिफ्टी रुपीज़ का प्रॉफिट हो रहा है, तो इसीलिए ढाई सौ नीचे लिखेंगे, यानी CP को नीचे लिखेंगे, ठीक है। तो हर CP में इतना प्रॉफिट, हर CP में इतना प्रॉफिट इंटू हंड्रेड, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लो आप, ये आपका हो गया ten and five and two, again twenty percent.
ठीक है, आई होप ये समझ आया होगा। अब लॉस देखते हैं, लॉस परसेंट कैसे निकालोगे। लॉस परसेंट के लिए फिर से एक एग्जाम्पल, CP यहाँ पे है हंड्रेड और मैंने बेचा है एटी रुपीज़ में, तो मुझे नंबर्स में तो पता चल रहा है लॉस हुआ है कितने का, बीस रुपये का, इन दोनों को माइनस कर दो। अब कितना परसेंट हुआ है वो कैसे निकालोगे, तो लॉस परसेंट क्या होता है, सेम वही चीज़ जो प्रॉफिट में की थी, हर हंड्रेड में CP नीचे, हर हंड्रेड में मुझे कितने का लॉस हो रहा है, ट्वेंटी रुपीज़ का लॉस हो रहा है, इंटू हंड्रेड, इन दोनों को कैंसिल करो, ट्वेंटी परसेंट। इसी तरह एक और एग्जाम्पल देखो, मान लो मुझे CP दिया हुआ है टू फिफ्टी, ठीक है, और इस बार SP थोड़ा सा चेंज करते हैं, हंड्रेड ले लेते हैं। आ, मैंने ढाई सौ में कोई चीज़ खरीदी और मैं उसको हंड्रेड में बेच रही हूँ, ठीक है, इतने कम में बेच रही हूँ, तो कितने का लॉस हो रहा है, पहले तो नंबर्स में रुपीज़ में लॉस निकालेंगे, तो लॉस हो रहा है आपको यहाँ पे वन फिफ्टी रुपीज़ का, ठीक है। अब देखते हैं लॉस percentage कितना होगा। लॉस परसेंट क्या होगा, CP नीचे ढाई सौ रुपये के मुकाबले हर बार वन फिफ्टी जो है मेरा लॉस हो रहा है, नुकसान हो रहा है, इंटू हंड्रेड कर दो, ठीक है। अब इसको सॉल्व करेंगे, सिक्सटी परसेंट आपका नुकसान है, सिक्सटी परसेंट आप कम दाम में बेच रहे हो। तो इसको, इसी कॉन्सेप्ट को अगर मैं फॉर्मूले से लिखूं तो लॉस percentage का क्या फॉर्मूला होगा, CP नीचे लॉस ऊपर इंटू हंड्रेड। ये आपकी बुक्स में आपको देखने को मिल जाएगा। अब अगर इतना अच्छे से समझ में आ गया है तो काफ़ी सारे क्वेश्चंस हैं जो आप कर सकते हो आराम से इतने concepts के साथ, फॉर्मूले रटने की ज़रूरत नहीं है। मैं दिखाती हूँ कैसे question सॉल्व करते हैं, एक दो क्वेश्चंस देखते हैं इससे रिलेटेड। पहला question है, an article was bought for rupees four hundred and sold for rupees three three six, find the loss and loss percentage. देखो यहाँ पे लॉस और लॉस percentage पूछ रहा है, आपको दोनों निकालना है, तो ध्यान से देखना। सबसे पहले मैं इसका question को पढ़ूंगी और अपने नोट्स बनाऊंगी। एक आर्टिकल था जिसको लाया गया, बॉट मतलब होता है कॉस्ट प्राइस, कितने में लाया गया, फोर हंड्रेड में, तो CP जो है आपको दिया हुआ है फोर हंड्रेड। उसके बाद and sold for rupees three three six, और SP कितना दिया है, थ्री थ्री सिक्स दिया है। तो देखो जाहिर सी बात है, फोर हंड्रेड में कोई चीज़ लाया है और थ्री थ्री सिक्स में बेच रहा है तो लॉस हो रहा है। कितने का लॉस हो रहा है, दोनों का डिफरेंस। तो आप यहाँ लिखोगे लॉस कैसे निकालते हो, आप CP में से SP को माइनस कर दो, तो four hundred minus three three six would give you sixty four. तो ये तो रुपीज़ में आपका लॉस आ गया, सिक्सटी फोर जो है इतना मुझे नुकसान हुआ है रुपीज़ में। लेकिन अगर मैं लॉस परसेंट की बात करूँ तो परसेंट कैसे निकालोगे, हर फोर हंड्रेड में, मैं बिना फॉर्मूले के कर रही हूँ, ध्यान से देखना, हर चार सौ रुपये खर्च करने पर मुझे सिक्सटी फोर का लॉस हो रहा है। तो लॉस ऊपर CP नीचे इंटू हंड्रेड ठीक है, इसको सॉल्व करोगे, ये जाएगा सिक्सटीन पे, sixteen percent is your loss, ये आपका आंसर है। अब हम देखते हैं नेक्स्ट question. ये बहुत इंपॉर्टेंट question है और बहुत अच्छा question है, पेपर में बहुत पूछा जाता है। देखो ध्यान से देखना, if the cost price of six pencil is equal to the selling price of five pencil, find the gain percent. आपसे बोल रहा है कि अगर छः पेंसिल का CP, छः पेंसिल का जो CP है, देखो मैं जो भी लिखा होता है उसको अपने शॉर्ट फॉर्म में या नोट्स की फॉर्म में लिखती हूँ, जिससे मुझे ज़्यादा अच्छे से समझ में आता है। तो आपको जैसा अच्छा लगता है आप वैसे कर सकते हैं। If the cost price of six pencil is equal to the selling price of five pencil, पांच पेंसिल के सेलिंग प्राइस के बराबर है। इस बात का मतलब क्या है, जो ये समझ गया वो question को भी समझ जाएगा। ध्यान से देखना, मान लेते हैं मैं छः पेंसिल खरीद के लाई, लेट्स से दो रुपये की एक पेंसिल थी, ठीक है, CP जो है दो रुपये की एक पेंसिल थी, तो छः पेंसिल मैं कितने में लाई होंगी, सिक्स इंटू टू करोगे बारह रुपये की मैंने सिक्स पेंसिल खरीदी, ये CP था, इस साइड में CP लिख रही हूँ, ठीक है, इतना मुझे कॉस्ट पड़ा। और मैंने ये question क्या कह रहा है, इतने ही रुपीज़ में आपने क्या कर दिया, आपने बेच दी पांच पेंसिल, तो बारह रुपये की पाँच बेची, खरीदी कितनी थी, बारह रुपये की छः खरीदी थी, बेची कितनी, पाँच पेंसिल बेची उसी कॉस्ट में, यानी बारह रुपये की पाँच पेंसिल बेची। ध्यान से इस बात को समझना, तो ये समझ आ गया होगा कि यहाँ पे गेन हो रहा है, आपको प्रॉफिट हो रहा है। क्यों? क्योंकि आप जितने में छः पेंसिल लाए थे ना, बारह रुपये में छः लाए थे, तो आप उतने में पाँच बेच रहे हो, यानी एक पेंसिल का आपको फ़ायदा हो रहा है। कितनी पेंसिल बेचने पर एक पेंसिल का फ़ायदा हो रहा है, पांच पेंसिल बेचने पर एक पेंसिल का फ़ायदा हो रहा है। तो ध्यान से देखना, अगर मुझे यहाँ पे प्रॉफिट निकालना हो, सबसे पहले तो प्रॉफिट, प्रॉफिट हो रहा है मुझे वन पेंसिल का, ठीक है, एक पेंसिल का प्रॉफिट हो रहा है, बिल्कुल ठीक। अब प्रॉफिट percentage निकालना है, प्रॉफिट परसेंट कितना होगा, तो एक चीज़, अब फॉर्मूला रटोगे तो कंफ्यूज हो जाओगे, तो ध्यान से समझना मैंने क्या बताया। कितने भी आर्टिकल हम बेचते हैं उतना आर्टिकल बेचने पर जितना फ़ायदा होता है उसको हम ऊपर लिखते हैं। जैसे इतने आर्टिकल बेचे तो बेस में वो आर्टिकल्स आएंगे, नंबर ऑफ आर्टिकल्स, और ऊपर क्या आएगा, जितने का फ़ायदा हो रहा है इंटू हंड्रेड करते हैं, ये फॉर्मूला है। इसी तरह मैं पांच पेंसिल जब मैं बेच रही हूँ ना, तो मुझे एक पेंसिल का फ़ायदा हो रहा है। ध्यान से समझना इस बात को, छः मैंने कभी भी नहीं बेची है, मैं पांच पेंसिल बेच रही हूँ तो मुझे एक पेंसिल का फ़ायदा हो रहा है। तो फाइव पेंसिल पर, फाइव पेंसिल की कॉस्ट पर एक रुपये का फ़ायदा, एक पेंसिल का फ़ायदा, हर पांच पेंसिल पर एक का फ़ायदा इंटू हंड्रेड, ये आपको दे देगा प्रॉफिट percentage. यहाँ से आप कैंसिल करोगे, ये आएगा ट्वेंटी परसेंट।
अगर समझ नहीं आया है तो फिर से एक बार और देखना शांति से, आपको अच्छे से क्लियर होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट question है, बहुत बार पूछा जाता है। इस तरह के question आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी देखने को मिलते हैं। अब उसी तरह का एक और question देखो बहुत ध्यान से। यहाँ पे बोल रहा है if the cost price of 15 pen is equal to the selling price of 20 pen, find the loss percent. अगर 15 पेन का जो कॉस्ट प्राइस है वो इक्वल है 20 पेन के सेलिंग प्राइस के, सेम वही चीज़ है लेकिन थोड़ा सा डिफरेंस है। पिछले question में प्रॉफिट हो रहा था, यहाँ पे लॉस हो रहा है। तो देखो क्या डिफरेंस आता है। अगर CP जो है 15 पेन का वो SP के बराबर है 20 पेन के, तो आपको लॉस percentage बताना है। यहाँ पे अगर हम ध्यान से देखें तो मान लेते हैं कि मैं दो रुपये का एक पेन लेके आई, ठीक है, कॉस्ट प्राइस जो थी वो एक पेन की मान लो दो रुपये थी, समझाने के लिए मैं एग्जाम्पल ले रही हूँ। तो पंद्रह पेन कितने में आए होंगे, टोटल फिफ्टीन इंटू टू करोगे तीस रुपये में आए होंगे, ठीक है। पंद्रह पेन जो है वो तीस रुपये में आए होंगे। अब question कह रहा है कि पंद्रह पेन का जो CP था ना वही सेम उतने में आपने बीस पेन बेच दिए, तो लाए आप तीस में पंद्रह पेन थे, बेचे आपने तीस रुपये में बीस पेन, तो कितने नुकसान हो गया? बिल्कुल पाँच रुपये का नुकसान हो गया, पाँच पेन का नुकसान हो गया। क्यों? क्योंकि आप तीस में पंद्रह लाए थे और आप तीस में बीस पेन बेच रहे हो, पाँच एक्स्ट्रा बेच रहे हो, तो फाइव पेन का लॉस है। तो यहाँ पे मुझे लॉस समझ आ गया, फाइव पेन का हो रहा है, ठीक है। अब लॉस परसेंट कैसे निकालोगे? लॉस परसेंट क्या होता है, कितने पेन बेचने पर कितने का लॉस, वो ऊपर लिखेंगे। तो यहाँ देखो पेन कितने बिक रहे हैं, हर बार ट्वेंटी पेन्स आप बेच रहे हो, ध्यान से समझना इस बात को, हर बार आप बीस पेन बेच रहे हो, बीस पेन बेचने पर पाँच का नुकसान हो रहा है इंटू हंड्रेड, बीस पेन बेचने पर पाँच का नुकसान हो रहा है मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड, इसको सॉल्व करोगे ये आपका आएगा ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो लॉस परसेंट आपको यहाँ मिल गया है। नीचे बेस में क्या लिखना रखना होता है इस पर ही ध्यान देना है। ये समझ आ गया आपको profit loss में कभी कोई दिक्कत नहीं आने वाली। अब देखते हैं एक और question. ये question है find the SP of an article for which CP equals to rupees six fifty and gain percentage six percent. तो यहाँ पे आपको CP दिया हुआ है, देखो for which CP is six fifty, तो सिक्स फिफ्टी जो है CP है, SP आपको निकालना है और इन दोनों के बीच में गेन नहीं दिया है बट गेन percentage दिया है सिक्स परसेंट। तो आपको ये पता होगा, ध्यान से समझना है इस बात को, कि जितने की आपने चीज़ खरीदी वो CP होता है, तो इतने में गेन परसेंट आप ऐड करोगे तभी तो SP आएगा। यानी मैंने इतने की कोई चीज़ खरीदी, उसमें सिक्स परसेंट फ़ायदा कमाया, तो मैंने कितने का बेचा होगा, इन दोनों को प्लस करोगे तभी तो SP मिलेगा।
अब ये सिक्स रुपीज़ में नहीं है, ये सिक्स परसेंट में है, तो आप इसको ऐसे प्लस नहीं कर सकते। आपको सिक्स फिफ्टी का सिक्स परसेंट पहले निकालना होगा, फिर प्लस होगी, जो जो सिक्स परसेंट वैल्यू आएगी वो प्लस होगी। तो सबसे पहले हम गेन परसेंट जो है उसकी हेल्प से हम गेन निकालते हैं। तो गेन कैसे निकालोगे? सिक्स फिफ्टी का सिक्स परसेंट निकालना है, ठीक है। इसको मैंने आपको सॉल्व करने का तरीका बताया है। सिक्स परसेंट ऐसे लिखो, six percent of six fifty, छः सौ पचास CP है, इसका छः परसेंट आपको निकालना है, परसेंट हटाना है तो सिक्स के नीचे लिख दो हंड्रेड, ऑफ का मतलब होता है मल्टीप्लाई सिक्स फिफ्टी। अब इसको सॉल्व करो आप, ये हो गया टेन से five two and thirteen three, तो thirteen into three is thirty nine. Thirty nine rupees का जो आपको गेन हुआ है, ये थर्टी नाइन यहाँ पे लिख देते हैं। अब SP निकालना है, कैसे निकालोगे? सिक्स फिफ्टी यानी इतने में ख़रीदा, इतने का फ़ायदा, दोनों को प्लस किया, कितने में बेचा होगा, प्लस कर दो सिक्स फिफ्टी और थर्टी नाइन, तो नाइन एट एंड सिक्स, ये जो है आपका SP है, यानी इतने में बेचा होगा तभी आपको थर्टी नाइन रुपीज़ या सिक्स परसेंट का फ़ायदा हुआ है। बहुत easy question है अगर समझ में आ जाए तो। और भी बहुत सारे तरह के question हैं, वो नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। इनके question जितना प्रैक्टिस करो उतना कम है, बहुत प्रैक्टिस करने पे आ, आएगा, ऑब्वियस सी बात है। एक बार आ गया फिर नहीं भूलोगे कभी भी, ये ध्यान रखना।